हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। मेरा नाम है राजेश और आप सभी लोगों का मेरे YouTube channel stock finder में एक बार फिर से स्वागत है। तो यहाँ से आज हम बात करने वाले हैं Vodafone Idea लिमिटेड शेयर के ऊपर। आज इस स्टॉक में बहुत ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिली, लगभग स्टॉक 23% का हाई स्टॉक में हमें देखने को मिला था आज के सेशन में। और स्टॉक की जो क्लोजिंग हुई है वो 20.75% पर हमें क्लोजिंग देखने को मिली है इस स्टॉक में। ऑलमोस्ट यहाँ से हमें इसके हाई पर ही हमें यहाँ से क्लोजिंग देखने को मिली है स्टॉक में। पैनी स्टॉक साल ख़त्म होते होते हमें ज़बरदस्त रिटर्न और रैली यहाँ पे दिखा गया। आज का जो ट्रेडिंग सेशन था वो भी खास था, क्यों खास साल का लास्ट ट्रेडिंग सेशन देखने को मिला था ये। इस वीडियो में हम जानेंगे कि साथ के साथ प्रीवियस क्वार्टर रिजल्ट्स कैसे थे कंपनी के और इस स्टॉक में फ्रेश बाइंग के लिए क्या लेवल्स हो सकते हैं, और जानेंगे कि इसके क्या हमें नेक्स्ट रेजिस्टेंस देखने को मिल सकते हैं और क्या पॉसिबल लेवल्स रहेंगे। सारा कुछ जानेंगे इस वीडियो में। वहीं एक साल में स्टॉक हमें यहाँ पे पैसे को दुगना करता हुआ देखने को मिला है, यानी 100% से ज़्यादा का यहाँ पे पॉजिटिव रिटर्न हमें देखने को मिला है। वहीं अगर आप लास्ट फाइव इयर्स की बात करिए तो लास्ट फाइव ईयर से लगभग स्टॉक हमें डाउन ट्रेंड में ही देखने को मिला था। और स्टॉक कहाँ से डाउन हो रहा था, लगभग हमें ट्वेंटी फोर रुपीज़ के लेवल से स्टॉक में डाउन ट्रेंड चैनल स्टार्ट हुआ था, देखने को मिला था। और अभी देखिए लगभग स्टॉक हमें सोलह रुपये के करीब में चल रहा है। तो इस तरीके से आप देखेंगे तो यहाँ पे स्टॉक लास्ट अगर फाइव इयर्स में भी बात करें तो यहाँ से अभी आप देखिए तो 26% के नेगेटिव रिटर्न हमें देखने को मिल रहे हैं। इस स्टॉक में हमें 23% का तेजी जो आज स्टॉक में देखने को मिला उसका कारण ये था कि हमें कंपनी में इक्विटी इन्फ्यूजन की बात चल रही थी, इस वजह से, इस न्यूज़ की वजह से हमें स्टॉक में तेज़ी देखने को मिली थी। अगर ये न्यूज़ आप पूरा पढ़ना चाहते हैं तो मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक शेयर कर दूंगा। स्टॉक में एक चीज़ देखेंगे तो यहाँ पे अगर हमें आज और कल के जो वॉल्यूम यहाँ पे आए थे तो आप देखिए तो 199 करोड़ का वॉल्यूम हमें यहाँ पे ट्रेड होता हुआ देखने को मिला था आज के इसमें सेशन में और कल के सेशन में, दोनों सेशन में इसमें हमें देखने को मिला है कि 199 करोड़ के यहाँ पे वॉल्यूम्स ट्रेड होते हुए देखने को मिले हैं। अगर आप वन मंथ के एवरेज वॉल्यूम भी देखेंगे जहाँ पे हमें 42 करोड़ का देखने को मिल रहा था, येस्टरडे का हम देखें तो यहाँ पे हमें 49 करोड़ की सिर्फ डिलीवरी उठते हुए देखने को मिली थी और 199 करोड़ का टोटल वॉल्यूम हमें ट्रेड होता हुआ देखने को मिला था। वहीं अगर वन वीक एवरेज की बात करें तो भी हमें 69 करोड़ का हमें यहाँ पे वॉल्यूम देखने को मिला है कि जो स्टॉक में हमें ट्रेड हुआ है। और अभी आप देखिए आज और कल के सेशन में मिला के हमें 199 करोड़ और 199 करोड़ लगभग यहाँ पे हमें 400 करोड़ का वॉल्यूम यहाँ पे देखने को मिला है सिर्फ दो ट्रेडिंग सेशन में ही। अगर क्वार्टरली रिजल्ट्स देखेंगे तो यहाँ पे हमें लगभग यहाँ से हमें सेम ही रिवेन्यू देखने को मिल रहा है कंपनी का। नेट प्रॉफिट की बात करें तो आप देखेंगे नेट प्रॉफिट में हमें कंपनी का जो है वो लॉस पोस्ट करते हुए देखने को मिला है, बड़ा लॉस कंपनी ने पोस्ट किया है। और ये भी देखिए लगातार कंपनी का जो लॉस है वो हमें बढ़ते हुए देखने को मिला है। अगर यहाँ से शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो सितंबर 2022 में 74.9 नाइन परसेंट के स्टेक प्रमोटर्स के हुआ करते थे और अभी देखिए घट के 50.36 परसेंट के स्टेक हमें प्रमोटर के देखने को मिल रहे हैं। अगर एफ I की बात करें तो यहाँ से आप देख सकते हैं सितंबर 2022 में 3.53 परसेंट के स्टेक देखने को मिल रहे थे। उसके बाद अभी आप देखिए तो सितंबर 2023 में 2.46 परसेंट के स्टेक हमें देखने को मिल रहे हैं। हालांकि प्रीवियस क्वार्टर से जहां पे 2.29 परसेंट के स्टेक थे वहां से हमें थोड़े से बढ़ते हुए देखने को मिले हैं। टू क्वार्टर से हमें कंपनी में जो आप देखिए तो स्टेक हैं वो बढ़ते हुए देखने को मिले हैं। अगर यहीं पे डी I I की बात करें तो आप देखिए सितंबर में 0.68 परसेंट के स्टेक थे, मार्च में 33.72 परसेंट के स्टेक हमें देखने को मिले और अभी देखिए तो 34.98 परसेंट के स्टेक हमें यहाँ पे सितंबर 2023 में देखने को मिल रहे हैं डी I S के। तो यहाँ पे देखिए काफ़ी ज़्यादा हमें डी I S का यहाँ पे इस स्टॉक में भरोसा देखने को मिल रहा है। Vodafone Idea के चार्ट की बात करी जाए तो आप देखेंगे बहुत ही सिंपल स्टॉक है। इससे पहले आप देखिए जो स्टॉक में हमें जो ब्रेकआउट देखने को मिला था, स्टॉक था वो एक हमें डाउन ट्रेंड चैनल में चलता हुआ देखने को मिला था। यही स्टॉक में चाल थी, ऊपर की साइड में हमें रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा था, नीचे सपोर्ट था। एग्जैक्टली यही पैटर्न हमें स्टॉक में देखने को मिला और यहाँ से इसके बाद ब्रेकआउट देखने को मिला, ब्रेकआउट हुआ, रीटेस्ट हुआ, उसके बाद वापस से स्टॉक में हमें इस चैनल में वापस आते हुए देखने को मिला। और अगर अभी इस चैनल में स्टॉक आ गया है तो आप देखिए यहाँ पे इस ट्रेंड लाइन की हमें कोई नीड नहीं है, तो यहाँ से हम इस ट्रेंड लाइन को यहाँ से हटा देंगे। और अगर अभी आप देखेंगे तो यहाँ से अब आप क्लियर देख पाएंगे, स्टॉक को बेहतर तरीके से यहाँ पे समझ पाएंगे। यहाँ पे मैं वीकली टाइम फ्रेम को यूज़ कर रहा हूँ। तो अब आप देखिए तो यहाँ से स्टॉक वापस से हमें यहाँ पे जो चैनल था यहाँ से चैनल से बाहर हो गया था स्टॉक, लेकिन यहाँ पे देखिए जैसे स्टॉक में हमें वापस से चैनल में एंट्री होती हुई देखने को मिला, स्टॉक वापस से इस चैनल में एंटर हो गया। और उसके बाद देखिए तो अब स्टॉक में क्या हमें लेवल देखने को मिल सकते हैं। तो आप देखिए यहाँ पे नीचे की साइड में हमें सपोर्ट था, फिर यहाँ पे कोशिश की यहाँ पे ब्रेकआउट देने की, यहाँ पे भी कोशिश की, यहाँ पे भी कोशिश की और यहाँ पे भी हमें कोशिश देखने को मिली थी। तो उसके बाद आप देखिए तो स्टॉक हमें यहाँ से इन लेवल्स को क्रॉस नहीं कर पाया था, ब्रेकआउट नहीं दे पाया था। और अभी आप देखेंगे तो स्टॉक में हमें नीचे की साइड में सपोर्ट भी था, ऊपर की साइड में रेजिस्टेंस। यही स्टॉक की चाल थी, ऐसे ही कुछ स्टॉक की चाल थी, नीचे सपोर्ट आया, फिर हमें टारगेट देखने को मिले, यहाँ से ब्रेकडाउन देखने को मिला, वापस से री एंट्री देखने को मिली चैनल में। और अभी देखिए वापस से स्टॉक लगभग अपने रेजिस्टेंस के करीब आ गया है। और ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे सेवनटीन रुपीज़ का यहाँ पे इसका मेजर रेजिस्टेंस है। और अगर स्टॉक इस लेवल को क्रॉस कर लेता है तो स्टॉक में फिर हमें बड़े लेवल देखने को मिल सकते हैं। और वो बड़े लेवल क्या होंगे, वो बड़े लेवल हमें देखने को मिल सकते हैं ट्वेंटी टू रुपीज़ तक की। और मैं कोई बहुत ज़्यादा लेवल यहाँ पे नहीं बता रहा हूँ कि यहाँ पे कि चालीस रुपये का लेवल आ जाएगा या पचास रुपये का लेवल हमें देखने को मिलेगा। लंबे टारगेट हम नहीं लेंगे, क्योंकि आप देखिए जो कंपनी है वो कंपनी के फंडामेंटल जब हमें सुधरते हुए देखने को मिलेंगे तब फिर उस प्रकार के टारगेट भी हम यहाँ से लेंगे। लेकिन अभी जिस तरीके से हम जब छोटे छोटे टारगेट लेते हैं तब जाके वो बड़ा टारगेट हमें देखने को मिलता है। तो अभी ये ये नहीं है कि स्टॉक डायरेक्ट ही ट्वेंटी टू रुपीज़ तक ही पहुँच जाएगा। अभी देखिए इससे पहले हमें सेवनटीन रुपीज़ का रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। अगर सेवनटीन रुपीज़ का जो रेजिस्टेंस है, क्योंकि इससे पहले आप देखिए यहाँ पे भी कोशिश किया था, ब्रेकआउट नहीं दे पाया था। अगर यहाँ पे भी कोशिश करता है और सस्टेन करता है, इसके ऊपर रीटेस्टिंग होती है, तो स्टॉक में बहुत ज़बरदस्त हमें रैली देखने को मिल सकती है। और हालांकि आज भी आप देखेंगे तो यहाँ पे हमें ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा का यहाँ पे पॉजिटिव रिटर्न आज के सेशन में ही हमें देखने को मिला है। और अभी देखिए सेवनटीन रुपीज़ का लेवल अगर ये क्रॉस करता है तो फिर से हमें ये स्टॉक जो है रॉकेट की तरह जा भागता हुआ देखने को मिल सकता है। और नीचे की साइड में अगर सपोर्ट की बात करी जाए, फ्रेश एंट्री की बात करी जाए, तो फ्रेश एंट्री आप देखेंगे तो स्टॉक हमें लगभग यहाँ से रेजिस्टेंस के करीब देखने को मिल रहा है। तो यहाँ से अगर आप रेजिस्टेंस के करीब में यहाँ पे इस स्टॉक में एंट्री करेंगे तो ये पक्का यहाँ से ट्रैप होने वाला चांस होगा, आप यहाँ से स्टॉक में ट्रैप हो सकते हैं। तो इस तरीके से किसी भी स्टॉक में एंट्री नहीं करनी चाहिए। आप वहाँ से किसी भी स्टॉक में या तो सपोर्ट के करीब में एंट्री करें, और सपोर्ट क्या है इसका, जो सपोर्ट था ये था। और अभी इमीडिएट सपोर्ट की भी अगर बात करें तो यहाँ से इमीडिएट सपोर्ट आप जाएंगे तो फोर्टीन रुपीज़ का देखने को मिलेगा। तो यहाँ से इमीडिएट सपोर्ट इसका फोर्टीन रुपीज़ निकल के आ रहा है और इसका जो स्ट्रॉन्ग और मेजर सपोर्ट है वो है ट्वेल्व रुपीज़ का। अगर ट्वेल्व रुपीज़ के नीचे जाता है स्टॉक तो स्टॉक में वापस से वीकनेस देखने को मिलेगी, तो स्टॉक वापस से कहीं ना कहीं इस ट्रेंड लाइन के करीब आता हुआ देखने को मिलेगा। और इसका जो लेवल है वो क्या है, वो हमें लगभग टेन रुपीज़ के करीब में देखने को मिलेगा। अगर यहाँ से स्टॉक सेवनटीन रुपीज़ तक जाता है और यहाँ से ब्रेकआउट नहीं दे पाता है तो फिर स्टॉक वापस से नीचे आएगा और हो सकता है फोर्टीन रुपीज़ के करीब में संभलता हुआ देखने को मिले और वापस से एक बार दोबारा से अटैम्प्ट करे। साइड में देखेंगे तो नीचे के साइड में हमें वॉल्यूम्स भी यहाँ पे एंटर होते हुए देखने को मिले हैं, क्योंकि आप देखेंगे तो लगभग हमें आज के सेशन में ही 199 करोड़ का trading देखने को मिला है इस स्टॉक में। तो ये चीज़ आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे मैं Vodafone Idea को देखता हूँ। अगर स्टॉक सेवनटीन रुपीज़ के ऊपर निकलता है तो यहाँ पे ट्वेंटी टू रुपीज़ के ऐसे लेवल हैं जो स्टॉक दिखा सकता है। और फ्रेश बाइंग के लिए अगर बात करें कौन से लेवल सही रहेगा, तो फ्रेश बाइंग के लिए करंट लेवल्स बिल्कुल भी नहीं सही रहेगा क्योंकि स्टॉक रेजिस्टेंस के करीब है। फोर्टीन रुपीज़ या ट्वेल्व रुपीज़, ये इसके दो मेजर लेवल्स ऐसे हैं जो स्टॉक में सपोर्ट की तरह एक्ट कर सकते हैं। तो इन लेवल्स को आप ज़रूर ध्यान रखें। उम्मीद करता हूँ Vodafone Idea से रिलेटेड आपका कोई डाउट नहीं होगा। अगर डाउट हो तो कमेंट करिएगा, जल्द से जल्द रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching my video.